हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अंजली विल्यो मैरे में शादी करोगे मुझसे तुम सच में मुझस शादी करना जाते हो नहीं दें तुम सब्सक्राइब कर दो नहीं जय थाइं़! जद एम! जद एम! एम! जाए. सर्, कुछ आवाजा रही है? यहाँ से? जिए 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 इसके शरीर पे चाकु का खाव है अब जाना हो गया ज़िए गाड़ी बड़ाल उसे पंकच ज़दी डेख्यां सब्सक्राइब तो फोन आथा कि किसी को रेस्टरांट के अंदर चाकु मारा गया है यह तो यहां पर जल्दी ले जाओं हमें मर्डर का फोन आया था मगर यह आदमी तो जिंदा है मतलब सर खुनी ने दो लोगों पर हमला किया एक को रेस्टरांट के अंदर बारा और दूसरे को यहां पर अंदर चल के देखते हैं समाल के सर सी इडी हां सर मैंने है अपको कॉल किया था मैं या का मैनिजर हूं बाटी का यह उधरिया चलिए यह उटल के बाहर एक आयलाद भी पड़ा हुदा किसी ने चापके से उस पर हमला किया आप लोगों को पता निक प्ता निकों लोगों लगता चाको मा रहा है. अतियार किसी ने देखा था? जी, बड़ासा नाइफ था, किचिन नाइफ. इसी रेस्ट्राउन के किचिन का चाको था? नहीं, जी, हमारे रेस्ट्राउन का नहीं था हूँ. ये, हमला करने से पहले उसने कुछ बोला कर गया? नहीं, सर, हम लोग बात कर रहे थे और अचाना कि जातिन के पीप पे हमला कर दिया और वो बाग गया. उस आपनी का चेहरा देखा? देखता कैसा था था? नहीं, सर, चेहरा थो नहीं देखा. एक्चिली उसने अपने चेहरे पर मास्क पैना हुआ था. और वो सूपर हीरो पैंते ना पीछे, बैसा गुस्ता. मास्क पैन क्या है, केट पैन के मतलब चेहरा चुपाना चाहता होगा. क्या, अंजली या जतिन की किसी से कोई दुश्मनी थी? नहीं, सर्. वो दो बहुत ही सीधा आदमी था. उसके किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं थी. शाब, यह पोटो देखिए. इस आदमी को पैचानती है? इस पर भी जतिन की तरह हमला किया है, शायर उसे ही मजरिमनी. नहीं, इसे मैंने पहले कभी नहीं देखा. CC TV कैमरा है रेस्टाउंट में? सर्, एक्चिली मेन एंट्रेंस पर है. लेकिन क्यों? जो कि जैसे आपने बताया, केप और मास पैयन कर अगर वो आदमी आ रेस्टाउंट में आता तो उसे रोग लेती बात. इसका मतलब है, वो अबनल कपड़ों में यहां पे आया था, उसके बाद शायद वाश्रूम में जाके उसने कपड़े बदले होंगे. वो सकता है. यह है, केप के पीछे उसने क्या कपड़े पहने ते कुछ यहां थे? सर, सर, उसके नीचे ऐ काली कपड़े पहने वजूरूत में. सी्से टीए, फूटी में जाएगा कितने लोग यहां पे आया थे, काली कपड़े पहनके. हाप अंगत. यहां गुट धिक है, मैं पाच था हूं. जो, वो आदमी खत्रे से बाहर है, उसका नाम मेर है, जा कि देखता हूं, उस अभी इसी मास्क वाली आदमी ने मारा था या किसी और ने है कैसी तविया थर तुमारी? बेटा रहा है सर, थैंक यू सो मच सर, जिसने तुम्हें चाको मारा उसे पहचानते हूं? नहीं सर, उसने चेहरे पर अजीब सा मास्क पहने रखा था, जब ही मैंने मेरी कार पार्ग करी और रेस्टोरेंट की तरफ जाने लगा, तो वच्छानत से वो मेरे सामने आया और मुद से टकरा गया, वेरे हाथ में जो गिफ्ट था, ग्रिस्टल वास, टूड़ वे, अरे, देख नहीं सकता क्या, अंदे? मेरी गिफ्ट ओड़ दी? क्या? देख नहीं सकता क्या? यह बाइट केसी थी, यहाद उसका कलर नम्रोर की शायत ब्लैट कलर की थी? क्या? का हम बाइट? यह साब हुआ कैसे साब हम लोग चाय पीने गए थे तो रामु यहां इधर अकेला था हम जैसे ही वापस आये तो देखा की को ने किया रामु को अरे इसको तुमालो राव हमने पगड़ने की बहुत कोशिश की लेकिन लेकिन साब वहाथ से निकल गया सर यह खुणी तो बहुत सार फिर है बेवज़ा खुण किये जा रहे है खुद भी बेवज़ा नहीं होता पंकज कोई भी चीज चाहे कितनी भी अजीब क्यों ना हो उसके पीछे कोई ना कोई वज़े जरूर होती है सर इन तीनों अमनों के वज़े है क्या हो सकती है? जातिन, महीर, रामु, इलिदे आपस पर कोई खुणी नहीं है एक खुणी है पांकड, क्या सर? पपल कलर, बैंग नीरा बैंग नीरा? सर, समझा नहीं? इन तीनों लोग पर जिन पर हमला हुआ यह महीर, जतिन और अब यह रामु इनमें एक चीज़ कॉमन है इन तीनों ने पैंग नीरंक के कपड़े पहने हुए एक कलर से आदमी को इतनी नफ्रत हो सकती है कि वो खुण करने पहाज है? अब इसका जवाब तो वो मास्क वाला आदमी दे सकता है और जब तक वो पकड़ा नहीं जाता इस शैर में हर वो आदमी फत्रे में है जिसने बैंगनी कलर के कपड़े पहने हुए यहां पे बाइक गिरी थी उदर काच ता कुछ तुकड़ा दिख रहा है एक ता बाइक से ही टूपके गिरा होगा यह काच बाइक के हेडलाइट की है यह देखो यह गलास यहां बढ़ा हुआ है यह कैसी हेडलाइट है यह मैकनिजम तो पहले अभी देखा नहीं हुँआ है प्रेक मटेक बढ़ा कुछ दिन पहले मने कहीं पड़ा था ऐसे ही किसी हेडलाइट के बारे पर इसे चेक करना पड़ेगा सार सर रेस्ट्रॉन की सीसीटीवी फुटिज से इन छे लोगों की पिच्चर नहीं है तो इनी छे लोगों में से कोई एक है बगर कौन यह देखो लगे हो यह सब अपने अपने काम है मेरा बड़े लेकिन किसी को विष्ट करने की चिंता नहीं है यह है दोस्ती का नमोना आरे तो आके चुपचाप क्यों खड़े ते गला खराब नहीं है और मैं चुप का हूँ चुप तो तुम हो नहीं हो यार कुई बड़ा सुरागलाए तूम बता ना यार कुमारी जिंदकी में सिर्फ शुरागी सुराग है बस और कुछ नहीं है कुछ और भी है बाई जिंदगी में कुछ और भी है और क्या होता है कुछ ले पूस ले सुराग नाया हूऊ है वो जो जिसने चाकु से वार किया, वो कोई नौसा किया नहीं रॉपेशनल नहीं है अच्छा नौर यह आपने कैसे पता लगाया इस तर इसे चाकु से वार बिना सोचे समझे अवे, डॉक साफ, आप यहाँ मैं अभी अभी आभी को याद करना दा तुम मुझे याद करना दे तेंक्यू दया, कम से कम तुम्हे तो याद है यार क्या याद है, क्या याद है बताओ, बताओ, दया, क्या याद है इन लोहों से किसी बात की उमीद लगना देका है? मतलब? सर आपका वो तोफ़ा हो तोफ़ा? लायो? दिखाओ दिखाओ यार सब के सामने दिखाओ ने ने वो तोफ़ा मैंने फॉरंशिक लापे पेश्टिया अरे एक में है कौन से तोफ़ा की बात कर रहा है तुम पर किसलिए? इनका कुई बड़े बड़े थोड़ी ना? अरे वो बड़े वालतों पाने काम कर तोफ़ा उससर ने केस 415 की बलेस्टिक रिपॉर्ट लोगाई थी तो वो मैंने अभेज थी और न सिख महस है यह तुम्ही इस तोफ़े की बात रहते हैं बेलेस्टिक रिपॉर्ट है बेलेस्टिक रिपॉर्ट कोई तोपा होता है क्या यार तो आप क्या समझ ज़े थे सार? मनलब एड़े थी थारस चोड़ो यार जाने दो मुझे उने सुनाओ तुम जो सुनाओ वो क्या लिया है सार उनके को शायद टेंशन होगा केस का इसके लिए सर यह जो बाइक के हेडलाइट का जो टुटावा ग्लास मिलादा क्राइम सीन से यह एक खास किसम के हेडलाइट है सिर इसका नाम है Adaptive Sensory Headlight और इसमें यह जो यह जो अपने बालाइट कर लेता है कि इस अगल पर मुझने वाला है और उस हिसाब से वह भार रौश्मी करेंग जहां-जहां साधरन रख एडलाइट के रौश्न ने पाँछिए सर तो इन इन हेडलाइट के ज़रे हम मुझरम तक पाँएंगे परवीक यह बहुत ही महांगा मेकानिसम अशर और अभी तक इंडिया में एक ही बाइक कंपनी जिसके पास यह है और शहर में उनके सिब दो शोरूम्स तो फिर बास तूम एक शोरूम में जो दाया और दूसरे शोरूम में अभी जीच जाएगा जाएगा कौन सी बाइक चाहिए बस पसंद कीजिए चावी हम अपको तमा देंगे यह माँ पर मिलता है जरूर सर मिलता है एक मिनट हम लोग यह बाइक खरीदने नहीं आए हम लोग CID से हैं जरा अपने मैनेजर साब को बलेए जी कहिए क्या बात है मैं साब आपके कंपनी की जो बाइ अबने की आति है मां आजिए नहीं किसम की लाइट अने लगी ना ये एदोर्किव सेंसर यह हमें ऐसे कस्टमर करना जिसे आपने सी हेड़लाइट वाली बाइक बेची हो जी ऐसे हैं लाइट वाली बाइक अभी तक तो शोरूम में आ नहीं है और नाहीं हमने से कोई बाइ पता नहीं सर कैसे पोची है और ये एडलेट तो अभी तक इंडिया में ही नहीं आई है पास दिन बाद आने ओगे आप चाहे तो पुछताच करके देखी ये फोटोग्राफ देखी है इनमें से किसी को पैजानते हैं आप ने सर मैं तो इनमें से किसी को नहीं जानता हूं ओके तैंक यू बेरी मुच्छ सर क्या बात है सरी मैनेजर जूट बोल रहे है मैनेजर जूट बोल रहे है क्या मतलब सर उस हैडलेट के तीन पीसेश आये थे सर हमारे शोरूम में ट्राइल के लिए सर ट्राइल के बाद एक दिन अचानिक से सब गायब हो गई पर इस मैनेजर नहीं दिये हैं वो तीन पीसेश अपने दोस्तों को और अपने रिष्टेदारों को यह फोडोग्राफ समसे किसी को पच्चान्तों को यह दिखो सर यह तो सनी है मैनेजर का बेटा सनी का है? कादर कमरे में कमरे में सनी? सनी सनी धरवाजय खोलो सनी धरवाजय अपर आपके रखा है शुक्र करो इससर्फ आसमान सर पे उठाके रखाओ अगर मैन दिमाग से काम नहीं लिया होता न तो अपना बेटा चक्की पीष़ रह उता भी तोन की है कि हमारी बेटे ने कुछ नहीं कि है तेंके में के रहा हsehen आख्छांस रही है हमसे जूड बोला सनी का है अए Forschा है सनी इस कमरे में rij आप सनी दर्वासा कलो साने! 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 हमारा यक्किन किजिए, सर. हमें पता ने था कि सनी ऐसा कुछ कर सकते हैं. अब तो पता चली गया होगा. यो चाकु आप एक एगर का है, पर उस चाकु पर जो उंगलियों के निशान मिले, वो सनी की ही है. यह कैसे हो? सनी पर तुम ध्यान ने रख सकती है. तो ध्यान रखना सिफ मेरा काम था. आपकी कोई जिमेधारी नहीं थी. एक मिए, प्लीज. चान्तु जही आप दोना. सिर्व इतना वताई कि क्या वजे हो सकती है, कि सनी ने जतिन मेर और रामू पर हमला किया? पता नहीं, सर. हम तो उन लोगों को चान्ते तक नहीं थे. और जहां तक मुझे पता है, सनी भी उन्हीं नहीं नहीं जानता था. वो तीन लोग जिनका खून हुआ, उन लोगोंने पेंगनी पॉपल रंग की शॉर्ट पहनी थी, जब सनी ने उन पर हमला किया. तो क्या सनी को पॉपल रंग से कोई कुछ नफरत है? नहीं, सर. ऐसी थी कोई बात नहीं. सनी अभी भी भी गोश्मा नहीं दिख रहा है, और जब हम उसे कम्रे में गए थे, तर्वाजा तोरके, तब भी उसने कुछ रियक्ट नहीं किया था. ये कोई नहीं बात नहीं है, सर. ये तो उस दें से चल रहा है, जिस दिन उसने वो टीवी शोर रॉकेट मैन देखना शुरू किया था. क्या है? रॉकेट मैन? हाँ, सर. उस टीवी शोर की ऐसी लगी है उसे, ना तो टाइम पे खाता है और ना ही सोता है. और घर से तो क्या कम्रे से भी बहार नहीं निकलता है? रॉकेट मैन. सर, साइबर टीम ने सनी का कम्प्यूटर चेक किया, तो पता चला कि उसने ये रॉकेट मैन वेला शो का हर एपिसोड नब्बे बार देखा है. नब्बे बार? 90 ताइम्स है? है क्या इस शो में का? सर, ये शो बच्चों को कुछ जाधे ही पसंद है. इसकी शूटिंग यही चल रही है, मॉंबई में. सर, इस टीवी शो में रॉकेट मैन ने जिस आदमे को मारा, उसने वाफलर की शॉट पहनी थी. तो कहीं यही कनेक्शन तो नहीं? शायद ये सनी खुदको सीरियल का हीरो समध रहा है. रॉकेट मेन बनकर उन लोहों का फून कर रहा है, जिन्हों ने बैगनी कलर के कपड़े पहने हुआ है. लगता प्रेसी इने पर. क्यों? सर, साइबर टीम से बता चला है कि जिस वख रामु का खुब वा था, उस वख सनी कंप्पूटर पे लॉक्डेन था. तो उस वख ये सनी घर पे था? हाँ, सर. और उसकी मोबाईल की लोकेशन भी घर पे दिखा रहे थी. सर, ये सनी ने रामु का खुण नहीं किया सर. सनी के अलावा कोई और भी ऐसा है जो इस रॉकेट मैन के चलते हैं, बैंगनी कलर के कपड़े पहनने वानों का खुण कर रहा है. लेकिन सर, इस रॉकेट मैन के सर्फिर फैंस तक पहुचेंगे किसे? पगज एक काम करो. साइबर टीम से को, कि उन लोगों के लिजब बनाए जो इस रॉकेट मैन शो की पैन है. और उन लोगों को ठूंदो, जो बार बार रिपीट पे रिपीट एपिस्टोस देखते हैं रॉकेट मैन. और एक बार, साइबर टीम से ये भी को, कि जब तक हमार इस कीस का इंविस्टिकेशन फूरा नहीं होता, ये शोर इंटरनेट से हटाने है. अँद्या, चुछ, जरा इस रॉकेट मैन के सेट पर जाकर देखो तो सही, कि ये सारा चक्कर है क्या? क्यों ये रॉकेट मैन तेखने के बात लोग खूत खून कर रहे हैं? digits yaz ऐस रसी हो रही है? is यह रहेगा यंविद मैं? मुबारह के फिर डिसाइड हो गया, मही रहूँगा, चलो शूट करते, चलो आजया. लिसर, यह भी उतारो, अभी के अभी उतारो, सारे कपड़े, अब पताच चलेगा इसको. मेरे कपड़े उतार दिया, आपलो. सर, सर, अरे क्या दिख्रानिया, मैं बिजी हूँ? सवरी सर, उच अरजेंट है सर, अच्छा, इनके जगड़त है भी अरजेंट? जी सर, वो स्याइडी वाले आया है सर. माप किजिए, आपको शूटिंग में डिस्टरब कर रहे हैं तो. नहीं, इसमें डिस्टरब वाली कोई बात नहीं है, आप चाय लेंगे, कॉफी नहीं है, दीपक? नहीं, नहीं, इसकी ज़रत नहीं है, आप ज़रा ये वीडियो देखें. ये तो मतलब पर चाय लिए होगा है, आप ही के शोग? आपके इस रॉकेट शोग के वज़े से शेहर में दो दो लोगों के खून हो गया है. क्या? ये. मतलब हमारा शोग देखें लोगों की खून हो रहे है. देखें सर, आप लोगों कुछ गलत सर्मी हुए है. पेली बात तो ये, ये वीडियो हमारे शोग का है ही नहीं है. क्या? ये वीडियो रॉकेट मैंन का नहीं है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं. नकली है. इसमें आप Mr. Brain का करेक्टर देखें, बिल्कुल अलग है. ये हमारे Mr. Brain है. नमस्कार. मुझे भी ऐसा रहा है क्योंकि इस शो के बहुत सारे फैंस है, वो उन लोगों में से किसी ने इसका वीडियो बना के इंटरनेट पे डाल दिया हुए. और सर्म लोगों को अलावड ही नहीं है कि हम इस शो का कोई भी वीडियो इंटरनेट पे डाले. वना टीवी चानल हम पर केस कर देंगे. अच्छा. अलो. अधिया, सर. अलो, पंकरज. हम लोग यहां पे वो रॉकेट मैंन शो के सेट पे हैं. इनका कहना है कि वो वीडियो इन लोगों ने नहीं बनाया. साइबर टीम से पता करो कि यह वीडियो बनाया किसने, और इंटरनेट पर किसने डाला? सर, वो साइबर टीम की एक ख़बर मुझे आपको भी देनी थी. ना बताओ. सर, क्या है? इतने भी लोगों ने वो वीडियो देखा हैं साइबर टीम निकाल लिया. उसमें से एक IP एड्रेस है सर, जिसने साठ भार वो वीडियो देखा है. साठ भार? साठ भार? या, सर. लगता ये भी सनी की तरह इस शो का कोई ब़ाट बड़ा फैन है? सर, परम नाम रसका. इन पर इंटरनेट पेटा है. और उसने इंटरनेट से सर, रॉकेट मैन का कॉस्ट्यूम और मास्क भी मंगाया. अच्या? हाँ सर, कल रुपेर को ही मंगाया सर. रुपेर को डेलिवर हुआ परम को और राथ को रामू का खुन हुआ. रगता ये दूसरा खुनी ये परम ही है. ये काम करो, इस परम का लोकेशन जल्दी बिज़ो मुझे. अभी बेच आँ सर. रिक्टर साब अभी तो हम लोग जा रहे हैं, लेकिन अगर जरूत पड़ी तो हम तिर आएंगे याँ पर. शर्थ, शर्थ. शर्थ. काजल जी, जरा एक मिटी आएगा. जी सर. आपसे तोड़ा काम था. जी. शर्थ, यही वो परम को अड्रेस है जो पंकज में दिया था. जी, कहे आपको किसे मिलना है? मैम, परम का है? वो जस्ट अभी अभी बाहर गया है. किसी पैंसी ड्रेस कॉंपेटिशन के लिए? पैंसी ड्रेस कॉंपेटिशन? हाँ, वो होता है ना, जिसमें लोग अजीब-जीब से कपड़े पहन कर जाते हैं. वो भी कोई मास्क और किसी लंबी सी ड्रेस में गया है. अभी ड्रेस बाइक में गया है वो. वो कहां जा रहा है? कुछ बताया उसने आपको? नहीं, यह तो उसने नहीं बताया कि वो कहां जा रहा है. ठीक है, thank you. लेकिन आप लोग है कॉन? हमें उस तरफ पॉष्णा होगा. लेकिन उसे पता किसे चलेगा कि यह वो गया किस तरफ है? वांच बिट पहले निकला वो यहां से. ज्यादा दूर नहीं किया होगा. एक काम करो. ट्राफिक कंट्रोल रूम में इस परम के बारे में एलिट करो. उन्से कहो कि अंदेरी की आसपास कोई केप और मास बहन के बाइक चलाते वे देखा गया है. और हां, हम लोग भी यहां से अलग-अलग दिशाओं में चलते हैं उसे थूडने के लिए. ठीक है? हाँ पुर्वी, अनि लग? सर अभी तक तो नहीं है. ठीक है, नजर रखो आसपास. ओक. हाँ प्रड़ी, क्या हुआ? मुझे भी कहीं दिखाई नहीं दे रहा है. होगा, आसपास से कहीं होना चाहिएगे. अरे भाई साब, यहां पर किसी को बाइक पर जाते वे देखा, मास पहने में लंबा सा कपडा था. नहीं साब. नहीं? जुआ को अरे भी को यहां पर जाते हैं. अरे भाईक पर जा रहा है, जिसने मास्क और केप पहन रख. यही है साब. किती दूर है तुमसे? सर्य कोई सोट ड़्ट सो मिटर की दूरी पर. मैं आर्टी ओफिसर को बोल दूँ इसे पकड़ने के लिए? नहीं, नहीं, उसके पास हत्यार भी हो सकता है. चांस मतलो. उसको फालो करो. वो किस तरफ जा किस तरफ राए? सर यहाँ पर. एलेफेंट चॉक. पिड़ी, एलेफेंट चॉक पॉचॉक. यह स्तर. पाई साथ, थोड़ा थेज़ चलाएंगे. उस उस बाइक वाले के तीज़े. लेफेंट. काजल जी, जर एक वुझ यहाँ है. मेरे साइस का एक पॉपल शिर्ट एरिज कर सकती है? हाँ. जी सर, कब तक छे यह? अभी. रॉकेट मैं, हाँ? पुझे क्या लगा? रॉकेट की तर ओडेगा तू? तारीका. यह, कब से वीडियो देखते हैं? अभी, वो हट्टी नहीं रहे हैं. वो कहे रहे हैं, जब तो मुर्ड़रस का पता ना चल जाए, मैं रिपीट मोड में देखते ही रहूँगा. अच्छा, परम के बारे में क्या बताश्या? यह, उसके भी हालत ठीक सनी जैसी है. लेकिन उसके सिस्टम मों भी ड्रग्स नहीं मिली. सालूंके. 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 इस वीडियो में, कब से देखते हैं तु? 30 बार देख चुका हूँ, और 50 बार देखूँगा. तब तक देखूँगा, जब दक सुराल हाथ मेरे लग जाता. वैसे वी, तुम लोगों तुम सुरागी चाहिए ना, और तो कोई संब्ध है इने ना, हमारा? सर, सर, यह साइबर टीम से पता चलिया, यह वीडियो कहां से अफ्लोड़ है? कहां से अफ्लोड़ है? आउट उप इंडिया से, सर. यह किस्स हो सकता है? यह रॉकेट मैंट शोट तो, सर, सर, यहां पर गया में बनी है? हाँ, सर, वह बात सही है, लेकिन ख़वर पक्की है. नहीं पंकर, ख़वर शायद गलत है, सर, यह देखिए. यह वीडियो जब मैंने वापस देखा तो, रॉकेट मैं के कपड़े पे मुझे ज्या मिला. केवी, सर, यह मेरी नाम का इनीशियल है. आपके नाम के इनीशियल के यह जो कॉस्ट्यूम है, वो सर, नकली रॉकेट मैन के वीडियो में कैसे? सर, मुझे क्या पता? मुझे क्या पता? इसका मतलब साफ है. या तो आपने, या फिर आपके यूनिट में से कोई है, जो इन कॉस्ट्यूम को वो नकली वीडियो बनाने में इस्तमाल किया है. सर, मैंने कुछ नहीं किया, पर हाँ, सेट पर कुछ लोग मेरे काम से जैनिस है, हो सकते हैं उसी में से किसी का कियाधरा हो. ऐसे कितने कॉस्ट्यूम्स है तुम्हारे पास? जी, तीन है, एक अरुन ने पहना हुआ है, दो बेकप के लिए हम रखते हैं, अलमीरा में सेफ है. दिखाओ जरा. मैम यह देखिए, दोनों कॉस्ट्यूम्स यही हैं, मैंने तो आपको पहली कहा था, आपको कोई गलत फैमी हो गई है, मैम यह कॉस्ट्यूम्स इतने एक्स्टेंसिव है कि इन्हें लॉक करके रखा जाता है, और मेरे इलावे इने कोई और हाथ नहीं लगा सकता, ले जा सकते हैं, शूटिंग ख़म होने के बाद, अब आद में शूटिंग शूरू होने से पहले लाके अरक भी सकते हैं, अलमीरा की चावि किस किस के पास होती है, वो प्रोड़क्शन कंट्रोलर के पास होती है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकता, तो हो सकता है किसी और ने डूब्लिकेट चावि बन वाली हो, उसकी चावि से, जड़ा इस प्रोड़क्शन कंट्रोलर को बलाओ, अरे राजिंदर का हैं, पुला होते है, यहीं हो सर, सर मुझे पता था, सारा अलजा मुझ पही आने वाला है, जब भी शुटिंग में कोई गड़बर होती है, तो डार्ट प्रोड़क्शन वालों को भड़ती है, अल्मीरा की चावि तुम्हारे पास है नहीं? सर, नाम के लिए होती है मेरे पास, सर, दिन बर में इतने सारे लोग हैं, जो उत्य चावि मांगते रहते हैं, कभी कॉस्ट्म निकालने के लिए कभी जूता चपल तो, अल्मीरा की चावि कॉन कान मांगता है तुम से जरा नाम बताओ, सर यह देखें सर, इस चल्ले में इतनी सारी चावि हैं, सर, कॉस्ट्यूम की टॉपट्ट्री मैंने तुम से नाम पूछा, कौन सी चावि कौन सी अल्मारी किया यह नहीं, इस चावि का गुच्चा कौन कौन लेके जाता है, सर, एक काजल जी और उनकी असिस्टेंट माला, एक हमारे डारेक्टर साब, एक आर्ट डारेक्टर, और छहे स्पोर्ट बॉय और एक ड्रेस दादा सर, और तुम भी? मागर मैने कुछ नहीं किया सर, इसने क्या किया है, तो आम पता कर लेंगे, थैंक्यू. सर, अपने आलावा और दस लोगों के नाम लिये है, इस राजेंद्र ने है, और इस सब का मास्टर माइन, हिन ग्यारा लोगों में से कोई भी हो सकता है, मगर कौन? सर, सस्पेक्स के लिस्तो बन गई, मगर अभी तक ये पहली रही सूज़े कि, ये वीडियो देखर लोगों क्यों कर रहे है, इसे है क्या इस वीडियो में? जद भारिका, ये अभी भी वीडियो देखते बैठा है? सर, में क्या करूं? मुझे तो बहुत फिकरो रही है, इन्होंने वाश्रूम तक का भी ब्रेक में लिया, कॉंस्टेंट देखे जा रहे हैं, वा क्या इसे? सर, वैसे ये आप सबसे थोड़े अपसेट हैं, तो क्यों? आपने से किसी में इने विष्ने किया, अज इनका बर्दे है, क्या? ओ, कौन? मैं तो भूली गया काम, यार, तुम तो पता देलती पहले, उन्होंने मुझे मना किया था आपको यार देलवाने को, इसलिए वहां पे इतना मुखड़े फुरे नजार आ रहे थे भीरों में, अब समझ में आया वो तौफा-तौफा क्या कर रहे थे, सर बदे को रुटा, अब समय यार, जा, हलो, सर्व, मैं आपको प्रशेए, मलोब हम सब्सुरी है, मनी-मनी हापिरेटनस अब देए, सर्व रोग, सर्व रोग, सर्व, है, हापी बढ़्डेस हाओंगे, हापी बढ़्डे तू यू, आपी बिर्डेस हाओंगे, हापी बढ़्डे तू यू, ये एक बढ़्डेस हूंगे, ये और वद्ट्रा यू . बढ़्डेस वू.. बाइसाब बढ़्डेंस बया, बस्काइट रहनों हाओंगे? यार! ऋलूब्ड़ू! तबढ़ू एक यार! कि एक अचयों? पुर्तिक कैनलाएं? करें तूसमें? यह बेंगरी कलार कि शर्क लटेंगरी खिला रही है अब ही जटेर बेंगरी कलरी में जाए बावल कि आए खुळिए! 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 खुळिए, खुळिए, खुळिए. बेटे बेटे पांदी जिए. क्या हुआ? ने, सुल्मिय. अले, पाने, पाने. पानी बीजिये, सर. सर. सर, सर, परपल कलर का इतना भ्यानग है, सर? ज़र यह परम और सनी पर वीडियो देखने ही वादा, ऐसा ही असरुखा था. यानि लोग किसी ड्रग के इंफ्लुएंस मिली, बल्कि इस वीडियो से सम्मय उत्वा करकून कर रहे हैं? लेकिन ऐसा क्या है इस वीडियो में, जो लोग इस तरीके से हिपनोटाइज हो रहे हैं? कुछ तो है उस वीडियो में, जो भी इस वीडियो को बार-बार धियान से देखता है, उसके अंदर ये परपल कलर कर पहनने वालों का फून करने का जुनून सवार हो जाता है. कुछ नजर नहीं आ रहा है कि आदमी इतना वाइलेंट हो जाया है? कुछ तो है इस वीडियो में, एक काम करते हैं, रिवाइन करके फिर से देखते हैं, स्लो मोशन में एक एक फ्रेम चेक करते हैं. सर ये फ्रेम क्या होता है? पंकज एक सेकंड में 25 फ्रेम्स होते हैं, जैसे यह देखो, यह फर्स्ट फ्रेम्, यह सेकंड फ्रेम्, थर्ड फ्रेम् किल? विलेन आखी क्या है? जैसे, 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 इन, इन, पर्पल, पर्पल, भेंगे? सेर्फ, झाल झाल कि विलेन इन पर्फल सेफ तवर्ड बार डालो साद में कुछ इसने पर्फल पेना है बचा लो इस दुनिया को अर्मन स्पीट में ते मैसेज नजर ही नहीं आ रहा था था सब्लाइमे टेक्नीक ये सब्लाइमे टेक्नीक एड़टाइजिंग का एक टेक्नीक है ये सब्सक्राइब करते थे ये एड़टाइजर्स दर्शकों के कॉंशियस माइड पे नहीं सब्सक्राइब पर अचेतन दिमाग पर फिर बाद में बंग कर दिया थे लिए नुमें रहिट फालो ने भुतसार आज अबजेक्शन डेलिया सब्लाइमेनल टेक्नीक सर्व मैंने भी सोना था कि ये टेक्नीक हैवी मैटल म्यूजिक में बी इस्तमाल की जाती थी मैंटीन सेवेने लोकाने आत्मत्य कर ली थी तो इस तरह से टक्टी को और कला का गलत इस्माल करते थे कहिंग लोग, लोहों को इतनाइस करके उनसे जर्म करवादे थे, एक्जाक्टली, तब कौन होगा इसका अदला शिकार, कौन? मेरे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, आखेर हम सब को इना बुलाया क्यों गया है, तो वही तो सोच रहा हूं है, हम शूटीं स्केडूल से वैसे पीछे चले हैं, और अब यह नहा ड्रामा है लोगों ने शुरू किया हुआ है, अब प्रोडूसर साब ने खुद अब यहा है, यहाँ प्रोडूसर बाइ़ को तो प्रोडूसर को से प्रोडूसर भी से खुद में जोटीं से लगों प्रोडूसर प्रोडूसर इनला अब बाटूसर यह तो वही नखली वीडियो है हमारी टिवीशों वाला शबास रोकेटमेंट शबास यह देखने के ने बुलाया हमें आज अगर तुम नहीं होते तो यह दुनिया खतम हो जाते आज एक बार फिर तुम ने इस दुनिया को बचाया है कि अगले शुरू हो गया है काईस सौरी एक वीडियो बार बार देखे मैं अपना टाइम वेस्ट नहीं कर सकती है आइम लेविग इंदर्वाजा किसे बंद हो गया तोरे क्या लिया ड्रामा सा दर्वाजा भी बंद किया हुए अगले शोलो लगता है प्रोडूसर के अगले विजोंका कोई रांतों नहीं बंद रहा है? वो गौड, येतों तीसरी बार शुरू हो गया वीडियो, प्रोडूसर नार पारमार क्यूंद दिखा रहे हैं वेडियो सब परपल, परपल हो गया जोए... शरोभी, ये क्या नएया ड्रामा है, सरू? परपल लाइट. ये, वो क्या राहिए? शवाष रोगे तुमें, शवाष. शवाष रोगे तुमें, शवाष. शवाष रोगे शवाष. वो सेडी वाले आया, सरू. भीपप, टीवी शो में स्पॉट बाय का काम करते हो. है? और शुटिंग ये बार? खुण का खेल केल रहे था है. खेल खेलना तो हम भी अच्छी तरह से जानते हैं. तुम्हारे जाल में तुम्हें वहाँ से बाहर निकालने के लिए हमने वो वीडियो रिपीट मोड में आँटियों पिर फर्फल लाइट्स ओन कर दू इससे सब के कपड़े बैंगनी नजराने लगे तुम्हारे भी सिर्फ मुझरिम यानि तुम्हें मालूम था कि खुणी ब पर पिर क्या था? भीकी बिली कि दरह तुम वहां से जान बजा के भाग निकलें? और हमारे चंगल में फस गें? बहुत देर कर दी तुम लोगों ने मुझे अपने चंगल में फसाने में अब मैं कामियाब हो गया हूँ इसे तुम कामियाभी कहते हो मासम लोगों की जाने लेना उन्हें ब्रेइन वाच करना उनसे कौन करवाना इसे तुम कामियाभी कहते हो साइंटिस्ट हु मैं साइंटिस्ट अपने मकसद के लिए रोज नए नए एक्सपेरिमेंट करता हु मैं इसके लिए दो तिन लोगों की जान भी चली जाए तो कोई चिंदा नहीं विज्ञान इनसान को जिन्दगी देता है इनसान की जिन्दगी नहीं लेता तुम जिसे विज्ञान कहते हो ना उसमें दो मासुम लोगों की जाने लिए कानून तुम्हें कभी माफ में करेगा कड़ी से कड़ी सजा होगी तुम्हें से एक बाप बतो क्या ओ तू लो कंजूसी है अरे इतना छोटा सा केक लेक लेक आग वे या देली जुर्ण सरेक तो आप तो आप ते मुझ पर हमला किया अर आपका बदे याद करके मैं यह केक लेकिया है और आप यह कहा रहें देखो आपना करने के लिए मैंने तुमसे माफी माँदी नहीं तुमसे सॉरी बोलता हूँ यार लिकिन केक तो छोटा ही है यह यह इतना सा केक तो यह अकेला फ्रेडी खा जाएगा अरे शरा प्लीस केकाची है ना बहुत भूग लग रही है इसके बाद आपके दिनर पार्टी में भी तो जाना है मेरी पार्टी? अब आप कांजुसी मत रहे हैं अच्छा ठीक है यार तुम लोग भी क्या आद रखो है आज सालुके की तरफ से पार्टी अच्छा रहाँ आप लोग भी तो यू आपके लोग भी तो यू